हाय एवरीवन, मैं हूं Dhananjay. अगर आप सिंपली गूगल पे जाके जेनोसाइड का मतलब ढूंढेंगे तो आपको मालूम पड़ेगा कि किसी भी तरीके से किसी भी रिलीजन के या ट्राइब के लोगों को अगर आप टारगेटेड तरीके से मारते हैं तो ये सारे एक्शंस जेनोसाइड के कैटेगरी में आता है। तो हम कह सकते हैं कि जिस तरीके से Israel टारगेटेड तरीके से गजा में अटैक कर रहा है, ये कंप्लीट तरीके से क्वालिफाई करता है जेनोसाइड के कैटेगरी में। इसी बीच बहुत सारे यूनाइटेड नेशंस के डिपार्टमेंट और साथ में इंडिपेंडेंट ह्यूमन राइट्स बॉडी भी ये एक्नॉलेज करते हुए आए हैं कि जो Israel आज के डेट में गजा में कर रहा है ये कंप्लीट तरीके से जेनोसाइड है और साथ में गजा एक कंप्लीट तरीके से डेथ जोन में कन्वर्ट हो गया। इन सब के बीच में जिस तरीके से वेस्टर्न कंट्रीज और यूएस अपने आंख को बंद करके है, और हम कह सकते हैं कि यूएसए और वेस्टर्न कंट्रीज का Israel को 100% से भी अधिक सपोर्ट है, ना कि सिर्फ पैसे से बल्कि पॉसिबली हर तरीके से। वेस्टर्न कंट्रीज और यूएस ये वही देश हैं जो कि पूरे दुनिया में घूम घूम के ये ढोल पीटते हैं कि ये सारे देश ह्यूमन राइट्स के प्रोटेक्टर हैं और किसी भी देश में अगर कहीं पे भी एक छोटा सा इंसिडेंट होता है तो उसको अपने मीडिया में इस तरीके से पब्लिश करते हैं जैसे कि न जाने कितना बड़ा इंसिडेंट हो गया। एक जो रिसेंट अटैक किया गया इजरायली डिफेंस फोर्सेस के द्वारा वो ये था कि एक टेंट पे अटैक किया गया जहां पे कम से कम 45 लोगों की जान जाती है और 200 से भी अधिक लोग घायल होते हैं। उसके बावजूद जिस तरीके से वेस्टर्न कंट्रीज या यूएस को रिएक्ट करना चाहिए था वो कंप्लीट तरीके से मिसिंग था। इन सब के बीच एज एन इंडियन हमारे लिए बेहद जरूरी होता है कि ये सारे इंसिडेंट को हम बहुत ही क्लोज तरीके से मॉनिटर करें और पढ़ें, ताकि एटलीस्ट हमें ये समझ में आए कि किस तरीके से यूएस और इनके अलाइज कंट्रीज अपने फ्रेंडली कंट्रीज को सपोर्ट करने के लिए किसी भी हद तक जा सकते हैं। अगर हम स्पेसिफिकली बात करें गजा के बारे में, टिल डेट कम से कम 40,000 से भी अधिक लोगों की इसमें जान गई है और उसमें भी 70 से लेकर 75% जो लोग मारे गए हैं वो या तो औरत हैं या तो बच्चे हैं। और इन सब के बारे में जो रिपोर्टिंग है या तो वो नहीं किया जा रहा या तो वो अंडर रिपोर्टिंग किया जा रहा। अगर वही हम बात करें लेटेस्ट अटैक के बारे में जहां पे 45 लोगों की जान गई है, यूएस का ये कहना है कि जिस तरीके से Israel Rafah में अटैक कर रहा ये अभी भी रेड लाइन को क्रॉस नहीं किया है। कहने का मतलब है कि जब यूएस में 9/11 अटैक हुआ था तो इस अटैक में लगभग 3000 लोग मारे गए थे और उसके बाद यूएस पूरा का पूरा मिडिल ईस्ट को वॉर में झोंक देता है और कंप्लीट तरीके से पूरे दुनिया को दो हिस्सों में बांट देता है, जहां पे कहता है कि या तो आप यूएस के साथ हैं या तो आप टेररिस्ट के साथ हैं। तो कहने का मतलब है कि 40,000 से भी अधिक लोग मारे गए हैं और अभी भी ये यूएस के हिसाब से रेड लाइन क्रॉस नहीं हुआ है। ये हमें बताता है कि यूएस का मेंटेलिटी आखिर में क्या है। वहीं पे अगर हम व्हाइट हाउस के स्पोक्स पर्सन जॉन किर्बी की स्टेटमेंट को हम देखेंगे तो उनका कहना है कि अभी भी यूएस को ये नहीं लगता है कि Israel जिस तरीके से Rafah में अटैक कर रहा ये किसी भी तरीके से फुल स्केल इन्वेजन है। कहने का मतलब है कि ये यहाँ पे बता रहा कि किस तरीके से यूएस और इनके जो ऑफिशियल्स हैं वो सपोर्ट कर रहे हैं Israel को और स्पेसिफिकली बेंजामिन नेतन्याहू के एक्शन को। इसमें कहीं से कोई दो राय नहीं है कि Hamas ने जो किया वो गलत था, लेकिन इसका ये मतलब नहीं होता है कि आप गजा में जो इनोसेंट लोग हैं उनको आप चुन चुन के मारेंगे और जो बच जाएंगे वो ऑटोमेटिकली फिर भुखमरी से मर जाएंगे। और उसके बावजूद यूएस ऑफिशियली Israel को डिफेंड कर रहा, उसके एक्शन को डिफेंड कर रहा। एक मैं इंसिडेंट याद दिला दूं आप लोगों को कि किस तरीके से गुरपतवंत सिंह पन्नू के फेल्ड असैसिनेशन को लेके यूएस, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया ये सारे भारत को पुश कर रहे थे। उसके बाद जिस तरीके से इसराइल एक के बाद एक कॉमन सिविलियंस को मार रहा और मारने के बाद सीधे ये कह रहा कि वो सारे के सारे लोग जो, जो थे वो हमास के लोग थे। रिसेंट जो अटैक किया गया उसके बारे में इसराइल की तरफ से ये कहा जाता है कि उनको ये लगता है कि जहां पे इजरायली डिफेंस फोर्सेस के द्वारा अटैक किया गया है उन सब एरियाज में हमास के द्वारा वेपन्स रखे गए थे और जो एक्सप्लोजन हुआ है वो बिकॉज ऑफ दैट वेपन हुआ है। जिस तरीके से इसराइल सिविलियंस को जानबूझ के टारगेट कर रहा है, इसको लेके अब ऑलमोस्ट हम कह सकते हैं कि दुनिया के सभी देश इंक्लूडिंग इसराइल में भी बहुत बढ़ चढ़कर प्रोटेस्ट हो रहा। जिस प्रोटेस्ट को देखते हुए यूएस इसराइल से ये रिक्वेस्ट करता है कि आप इस अटैक के बारे में इन्वेस्टिगेट करें। मतलब इसका बहुत ही साफ है कि आप एक मर्डरर से ये कह रहे हैं कि आप अपने केस को खुद ही इन्वेस्टिगेट करें। तो ये सारे एग्जाम्पल्स एज एन इंडियन हमें जानना और हमें पढ़ना बेहद जरूरी है ताकि हमें ये समझ में आए कि किस तरीके से यूएस के साथ हमें अपने फॉरेन पॉलिसी को बनाना चाहिए, रखना चाहिए। किसी भी इंसिडेंट के बाद एक अकाउंटेबिलिटी होता है कि अगर ये इंसिडेंट हुआ और अगर सिविलियंस की जान गई है तो उस इंसिडेंट का जिम्मेदार कौन है और उसके हिसाब से एक पनिशमेंट डिसाइड होता है। लेकिन अगर आप वहीं पे यूएस के ऑफिशियल स्टेटमेंट देखेंगे तो बस ये यही बोल के चुप हो जाते हैं कि जो इंसिडेंट हुआ वो काफी दुखद था और ऐसा नहीं होना चाहिए था। हम इंडियंस को भी यही लगता है बार बार सेकेंड वर्ल्ड वॉर के आसपास पढ़ने के बाद कि एडोल्फ हिटलर ने जो किया था वो बहुत गलत किया था। इनफैक्ट जो एडोल्फ हिटलर ने किया था वो सच में बहुत ही खौफनाक था और बहुत ही गलत था और शायद कोई भी उसे सपोर्ट या प्रमोट नहीं करता है। लेकिन हम इस चीज से भी इनकार नहीं कर सकते हैं कि जो आज के डेट में गजा में हो रहा है ये भी किसी भी तरीके से जो एडोल्फ हिटलर किया था उससे कम नहीं है। तो अगर हम इस वीडियो को कंक्लूड करना चाहें तो हमें समझ में आता है कि ये जो अटैक किया जा रहा है गजा में ये इसराइल नहीं कर रहा, बल्कि इसके पीछे यूएस और वो सारे वेस्टर्न कंट्रीज का रोल है जो बढ़ चढ़कर अपने आप को ह्यूमन राइट्स का प्रोटेक्टर कहते हैं। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफी चाहूंगा। मैं चाहूंगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you. Take care. Goodbye.